विश्व विख्यात और पदमश्री अवाडी मशूर डॉक्टर येशी धोडन का मंगलवार को अकस्मिक निधन हो गया। फिसदी पॉजिटिव ही मिलते थे। इतना ही नहीं डॉक्टर धोडन के विशे में ये भी कहा जाता था कि उन्हें इस रोग को साधने की देवी प्रसिद्धी प्राप्त है। उनके द्वारा किये गे उपचार से आज भी हजारों लोग सवस्ते होकर गुजर बसर कर रहे हैं। शायद यही वज़ा है कि उनकी उतकिष्ट सेवाओं के चलते भारत सरकार ने उन्हें पदमश्री अवाड देकर सम्मानित किया था। आज उनके निधन के बाद चिकत सा जगत में खाली बन महसूस किया जा रहा है। हालां कि आज उनके बद चेनों पर चलते हुए धर्मशाला में आज दो से तेन क्लीनिक इसी पद्धिती पर काम कर रहे हैं। लेकिन उनके पास वो कुर्मात नहीं जो यशी ढोडन के हाथों में थी। डोडन ने एक साल पहले ही अपने क्लीनिक के बाहर क्लोस्ट की तक्ति टांग दी थी ताकि लोगों को मालूम हो जाए कि अब उनके पास इलाज नहीं होता। एक साल पहले लोगों की जिन्दगियों को दूसरा जीवन देना बंद कुर चुके यशी आज खुद इस दुनिया से रुक्सत कर गए है। आज उनके जाने से ना केवल निर्वासित तिबतियों में बलकि पूरी दुनिया में शोक की लहर है चुकि उनके हाथों से दुनिया भर के लोगों का भी इलाज हुआ था। चाचा जी बहुत बहुत मुवार का हाँ। मुडा चंगे नंबर लेके पास हो या प्लस टू विचों। अग्गे की सोचे यह दे बारे। मास्टर जी जेवे तुसी काओगे। एन्नू इस्टेलिया या निउजिलेंड पे इस दिन ने हैं। ओठे पड़ाईदे नाल नाल कमाई भी करेगा ते ओदे बाद पका होजेगा। पर इस सब के में। ओचाची जी तुसी फिकर ना करो। तुसी सिरफ मेरे नाल चलो। झाल चलो। जी घवे और सी जी तुसी तुसी किटिए अरथक है जबचे लिखने हैं। झाल झाल बाद लेकिन सब्रहन बातनी के अचेशा के बादू से जादे बातनीelोंわかरानाशा से भना य। ठांली जाथ करेगे।